आज हम बनाने वाले हैं janmashtami special mewa paak। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ झटपट बन जाने वाली रेसिपी है, बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और खाने में स्वादिष्ट तो है ही। कृष्ण भगवान को ना मस्त वाला मस्का लगाना है तो ये आप ज़रूर बनाएं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक पूरा गोटा नारियल लिया है और इसे ना कद्दूकस करेंगे। तो कद्दूकस बड़े वाला ये ग्रेटर यूज़ का इस्तेमाल करेंगे, छोटे वाले से ना लच्छा अच्छा नहीं आएगा, तो इसलिए मैंने बड़ा वाला ग्रेटर का इस्तेमाल किया। तो इस तरह से सारे को कद्दूकस कर लेंगे। तो ये पूरा एक गोटा नारियल का इस्तेमाल करेंगे ना तो अच्छी खासी क्वांटिटी में हमारा mewa paag बन जाएगा। और इसकी जगह पे डेसिकेटेड कोकोनट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये फ्रेश नारियल है, इसको हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। सारा हम इस तरह से ग्रेट कर लेंगे, थोड़ा मोटा वाला ग्रेटर से। तो ये हमारा अच्छे से कद्दूकस हो गया है और इसे अब हम रख देते हैं साइड में। और इसके बाद हम कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे। तो यहाँ पे बादाम, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है और जितनी क्वांटिटी में आपको जो भी डालना है वो सारा आप इस यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पिस्ता बादाम, किशमिश, काजू, वॉलनट्स, मखाना, सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया है। तो इसे हम धीरे एक एक करके फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, थोड़े मोटे तले का कढ़ाई लेंगे और उसके बाद ये काजू और बादाम जो है ना इसे पहले हम अच्छे से भून लेंगे, हल्का सा कलर चेंज हो जाए। और वॉलनट्स को भी साथ में ही भून लेंगे, थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो जाए उतनी देर तक हम इसे भूनेंगे। और फ्लेम को ना मीडियम ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे ना कलर चेंज हो जाएगा और खाने में ना कड़वा हो जाएगा, तो बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये निकाल लेंगे। उसके बाद जो किशमिश है ना इसे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी फूल जाता है। तो थोड़ा सा इसे इस तरह से फ्राई कर लेंगे, हल्का सा ये फूलने लगे बस उतनी देर में इसे हम निकाल लेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी जल जाएगा। तो तेल हमारा, क्योंकि घी हमारा ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गर्म है ना, तो थोड़ी देर में ही इसे हम निकाल लेंगे। तो ये भी हो गया किशमिश भी। अब जो फॉक्स फॉक्सनेस है, फॉक्सनट है ना, मखाना, ये भी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी ना ये अच्छे से इस तरह से फ्राई कर लेंगे, हल्का सा कलर चेंज हो जाए बस उतनी देर तक। और इसे भी फिर हम सेम प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये भी अच्छे से फ्राई हो गया है, बस अब हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो ये सारा ड्राई फ्रूट्स हमारा अच्छे से फ्राई हो गया। अब जो हमने नारियल को कद्दूकस करके रखा था वो इसमें दो चम्मच घी डालेंगे और उसके बाद इसे भी अच्छे से हम थोड़ा सा कलर चेंज होने तक इस तरह से लगातार चलाते हुए ना भून लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। हल्का सा बिल्कुल कलर इसका चेंज हो जाए बस इसे भी हम निकाल लेंगे, बहुत ज़्यादा इसे भूनना नहीं है। तो ये भी रेडी हो गया हमारा, इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो सारा जो भी भूनने वाला प्रोसेस था ना वो हमारा कंप्लीट हो गया। अब जो ड्राई फ्रूट्स है ना इसे हमें पीसना है, तो दरदरा ही पीसना है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो सारे ड्राई फ्रूट्स को हम एक बार में ये मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और उसके बाद ना इसे पल्स मोड में चला के इस तरह से इसे पीस लेंगे। दरदरा ही है ये। और उसके बाद सेम हमने किशमिश को नहीं पीसना है, तो सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से प्लेट में मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा सारा हम एक ही प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं, क्योंकि हमें क्वांटिटी इसकी मेजर करनी है, तो इसलिए ना हम इसको एक ही प्लेट में डाल के सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद कोई भी मेजरिंग कप या कटोरा नॉर्मल सा जो घर में हम डेली यूज़ में लाते हैं उसे हम मेजर कर लेंगे, ताकि जो चाशनी के लिए हम इसमें चीनी या गुड़ का इस्तेमाल करेंगे ना तो हमें मेजरिंग करने के लिए आसानी हो। तो बस इस प्रोसेस के लिए हम इसको मेजर कर लेंगे कोई भी कटोरी से या मेजरिंग कप से। तो यहाँ पे ये कटोरी हो गया और फिर से इसे फिल कर लेते हैं कटोरी को। तो ये सवा कटोरी के लगभग हो रहा था, अढ़ाई कटोरी के लगभग। तो यहाँ उसी हिसाब से उसका आधा हमें गुड़ या चीनी का इस्तेमाल करना है। मिठास आपका अपने अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो टोटल मेजर हुआ था ना, ये अढ़ाई कटोरी के लगभग हुआ था। तो मैं यहाँ पे सवा कटोरी गुड़ का इस्तेमाल करूँगी। चीनी भी आप उतना ही डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छोटे छोटे पीसेस में ना ये बड़े बड़े चंक्स को कट कर लिया है और इसकी जगह पे आप भूरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गुड़ या चीनी का भूरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैं कट कर लूँगी और इसे भी ना मैं सवा कटोरी रेडी कर लूँगी गुड़ को भी। तो इसे इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में हम कट कर लेंगे ताकि ना तुरंत गल जाएगा। फिर ये हमारा बड़े बड़े चंक्स को ना गलाने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो ये हमारा रेडी हो गया। अब सेम कढ़ाई में ना मैंने दो से तीन चम्मच घी लिया है। फिर से घी या तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, रेगुलर यूज़ के लिए बना रहे हो तो तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक बड़ा चम्मच यहाँ पे पॉपी सीड्स, खसखस, पोस्तो जो दाना बोलते हैं ना, वो हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से फ्राई कर लेंगे, थोड़ा सा ये चटक जाए जब अच्छे से, उसके बाद जो हमने गुड़ को काट के रखा था ना वो इसमें डाल देंगे। तो गुड़ में हमें कोई भी कंसिस्टेंसी चेक नहीं करनी है या कोई तार वाला कुछ भी ऐसा चेक नहीं करना पानी में डिप करके, हमें बस ये गल जाए। उसके बाद जो हमने ड्राई फ्रूट्स और नारियल का मिक्सचर रेडी करके रखा है वो इसमें हमें डालना है। और अगर आप चीनी से बना रहे हैं तो इसमें एक तार वाली कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। फिर उसके बाद आप सारा मिक्सचर इसमें डाल दें। थोड़ा सा मैंने इलायची का पाउडर डाला है अच्छे फ्लेवर के लिए। और इसके बाद ना ये जैसे ही गल जाएगा मिक्स कर लेंगे हम इलायची के पाउडर को। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो हमने ड्राई फ्रूट्स और नारियल का मिक्सचर रेडी करके रखा था ना मिश्रण, वो इसमें हम डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये टाइम पे ना हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। हाई फ्लेम पे ना बहुत जल्दी ये गाढ़ा हो जाएगा और अच्छे से मिक्स नहीं होगा। लास्ट में मैंने थोड़ा सा इसमें सेसमे सीड्स डाला है, खरबूजे का बीज भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये हमारा जो मिक्सचर है ना mewa paag का, वो बिल्कुल रेडी हो गया, तैयार हो गया। थोड़ी देर तक इसे इस तरह से चला लेंगे, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और यहाँ पे ना मैंने इस तरह का आ, मिठाई वाला एक ट्रे लिया है। आप कोई भी आ, प्लेट को ना अच्छे से पहले इसको घी से ग्रेस कर लें, उसके बाद ये सारा मिक्सचर उसमें डाल देंगे, मिश्रण को डाल देंगे और अच्छे से ना टैप कर लेंगे। अच्छे से ना इसे टैप कर लेंगे इस तरह से। दूसरा चम्मच लेंगे, उसको अच्छे से घी से ना मैंने ग्रीस कर लिया था और इस तरह से टैप करते हुए फैला देंगे तो ये अच्छे से फैल जाएगा और स्टिकी भी नहीं होगा। तो ये बहुत गर्म है तो ये सारा प्रोसेस अब हमें झटपट करना होगा। गर्मा गर्म जैसे रहेगा ना उसी टाइम पे ये सारा हमें कर लेना है। और प्लेट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे भी अच्छे से हम घी से ग्रीस करके यूज़ करेंगे इस तरह से। और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स के साथ जो भी आपको पसंद है उसके ऊपर से गार्निश कर दें। तो यहाँ मैंने आलमंड्स, किशमिश, पिस्ता से ग्रेट कर लिया है, अच्छे से गार्निश कर लिया। उसे भी थोड़ा सा इस तरह से दबा देंगे ताकि ये कट करते वक्त ना निकले ना। तो ये मैंने अच्छे से इसको दबा दिया है। और ना आधे घंटे के बाद हम इसमें कट मार्क्स लगा लेंगे ताकि ये डीमोल्ड करते वक्त ना आसानी हो जाए हमें। तो आधा घंटा के लगभग हो गया था। तो बस इस तरह से अभी हमें बस कट मार्क्स निकालना है, डीमोल्ड नहीं करना है अभी। डीमोल्ड हम तीन से चार घंटे के बाद करेंगे। इसे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे रख सकते हैं, ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और बहुत आप कट कर रही हो उसी वक्त आप देख सकते हैं ना कि कितना ज़्यादा अच्छे से बनके ये तैयार हुआ है, बिल्कुल भी इधर उधर नहीं हो रहा है, अच्छे से कट हो गया। तो लगभग ना चार से पाँच घंटे हो गए थे। अब इसको अच्छे से हम डीमोल्ड कर लेंगे तो कितनी आसानी से ये कट मार्क्स से निकल जा रहा है। तो बहुत ही ज़बरदस्त वाली रेसिपी है, कान्हा जी को ज़रूर से बना के खिलाए, कोई ज़बरदस्त वाला मस्का लगाना है तो। और ये ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, रेगुलर आप खा सकते हैं। तो thanks for watching, enjoy.